आज हम बात करेंगे कैसे varicose veins का इलाज जो पहले सर्जरी से लेज़र पे शिफ्ट हुआ और लेज़र गोल्ड स्टैंडर्ड बन गया, आज ये गोल्ड स्टैंडर्ड चेंज हो रहा है और ट्रीटमेंट ग्लू थेरेपी की तरफ जा रहा है। Venaseal या वीना ब्लॉक, यानी कि यूरोप का प्रोप्राइटरी एडेसिव ग्लू जिसे Venaseal कहते हैं, या टर्की का ग्लू इन्वामेट कंपनी का Veena block. So let's see that in detail. So देखो दोस्तों, जब भी हम किसी पुरानी टेक्नोलॉजी से नई टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट होते हैं, जैसे नॉर्मल नोकिया फ़ोन से स्मार्टफोन एंड टाइपराइटर से लैपटॉप्स, तब हमेशा कोई कारण होता है शिफ्टिंग का, कोई क्राइटेरियाज होते हैं। और आज हम देखेंगे कि क्यों हम लेज़र से शिफ्ट होना चाहते हैं ये नई टेक्नोलॉजी पे। सो 5 क्राइटेरिया है मेरी नज़रों में जो मैं समझता हूँ कि एक टेक्नोलॉजी चेंज करके हमें फिर न्यू पे जाना चाहिए। रीज़न 1 कि there is an unmet need और प्रॉब्लम। एक जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है उसमें कुछ कमियां हैं जो हम ओवरकम करना चाहते हैं, जो हमें लगता है कि बेहतर हो सकता है। मुझे आज भी याद है, एक कॉन्फ्रेंस में थे और मेरे सीनियर प्रोफेसर को किसी कंपनी वाले ने बोला, सर आप हमारा प्रोडक्ट यूज़ करो ना। उसने कहा मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रहा हूँ उसका अभी तक का रिजल्ट 100% है, 30 साल के एक्सपीरियंस में, हज़ारों पेशेंट्स में, और कॉम्प्लिकेशन रिस्क 0 है। तो अगर आप मुझे इससे बेहतर रिजल्ट्स देते हो तो फिर मैं आपका प्रोडक्ट यूज़ करूँगा, जो जायज़ है। तो पॉइंट ये है, अगर कोई टेक्नोलॉजी 100% रिजल्ट दे रही है, कॉम्प्लिकेशन रिस्क 0 है, फिर हम क्यों दूसरी टेक्नोलॉजी अपनाएं? तो that is first criteria. Second, जो नई टेक्नोलॉजी है वो रैशनल और लॉजिकल होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस हम एक व्यक्ति पे विश्वास रख के वो यूज़ कर रहे हैं, उसका बहुत सारा सेंस होना चाहिए जो हम नई टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। ऑफकोर्स सिर्फ लॉजिक से नहीं चलेगा, बहुत सारे स्टेजेस से वो गुजरना चाहिए साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स द्वारा, पहले लैब मॉडल्स में, फिर एनिमल स्टडीज़ में, फाइनली ह्यूमन ट्रायल्स में। और एक बार लिटरेचर आ जाता है तब हम उसे as a norm, as a gold standard accept कर सकते हैं, वो भी लॉन्ग टर्म डेटा के बाद। ऐसा नहीं होना चाहिए कि 2 साल तक रिजल्ट अच्छा है और फिर बाद में कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं। पर्सनल या नॉन एक्सपीरियंस वो डॉक्टर और वो इंस्टीट्यूट का अच्छा होना चाहिए। हो सकता है यूरोप में एक स्टडी में उसका सक्सेस रेट 98% आया है, कॉम्प्लिकेशन रिस्क 2% आया है, पर जब मैं अपने हाथों से वो यूज़ करूँ तो बहुत कम आए। कई बार ये जो यूरोप या अमेरिका की स्टडीज़ होती है ये बहुत ज़्यादा पैसों से बैक्डअप होती है, बहुत कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में होता है जो ट्रायल्स होता है, इसलिए रिजल्ट्स अच्छे आते हैं। देखना बहुत ज़रूरी है कि रियल वर्ल्ड में वो रेप्लिकेट होगा क्या। एंड फाइनली पेशेंट को भी बेनिफिशियल होना चाहिए। कोई टेक्नोलॉजी जो लिटरेचर में बहुत अच्छी है, लॉजिकल है, बहुत उसके पॉजिटिव्स है, पर अगर वो 1 करोड़ की है तो कौन सा पेशेंट अफोर्ड कर पाएगा? तो इसलिए मार्जिनली बेटर ज़्यादा कॉस्ट हो सकता है क्योंकि आधुनिक है। ऑफकोर्स शुरुआत में जब पेटेंट्स होते हैं कॉस्ट ज़्यादा होता है, एक बार वॉल्यूम्स बढ़ते हैं तो कम हो जाता है, बट अननेसेसरली पेशेंट पे बर्डन नहीं आना चाहिए। And of course patient life, quality, operation timing, operation experience, ये सब इंप्रूव होना चाहिए।
सो ये 5 क्राइटेरियाज के आधार पे देखते हैं कैसे आज लेज़र एब्लेशन को varicose veins के लिए ग्लू थेरेपी धीरे धीरे रिप्लेस कर रही है। So yes, there was a unmet need और problem for varicose vein treatments. हमने पहले सर्जिकल स्ट्रिपिंग किया, सर्जरी द्वारा पूरी वेन को खींचा, देखा उसके बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, रिकरेंसेस बहुत होते हैं सर्जरी के दौरान, इस प्रकार के बड़े बड़े हिमेटोमास या ब्लड भी हो सकता, ब्लीडिंग भी हो सकता है। केमिकल ट्राई किया, झाग बना के सेट्रॉल डाला, फोम स्क्लेरोजेंट बोलते हैं, नहीं वर्क किया क्योंकि इतनी बड़ी वेन्स के लिए बड़ा थक्का बनता है, डीप वेन्स में जाकर कीमती वेन्स को डिस्ट्रॉय करने का रिस्क रहता है। ऑफकोर्स लेज़र आज भी गोल्ड स्टैंडर्ड चल रहा है, लेज़र या रेडियो फ्रिक्वेंसी या माइक्रोवेव एब्लेशन, कोई भी तरीके से वेन को जलाने का इलाज। बीच में मोका थेरेपी I but उतना पॉपुलैरिटी नहीं गेन कर पाई जितना थर्मल एब्लेशन या हीट बेस्ड थेरेपीज़ ने की। सो आज भी हीट बेस्ड थेरेपीज़ सबसे पॉपुलर थेरेपी है जो वेरिकोज के लिए की जाती है। देखते हैं थोड़ा सा कि लेज़र कैसे की जाती है, थोड़ा सा मैं आपको जगह देता हूँ। सो एक पतली सी सुई से लोकल एनेस्थीसिया दिया जाता है, उसके बाद एक छोटा सा होल बना के लोकल एनेस्थीसिया एरिया में एक शीथ या पतली सी ट्यूब डाल दी जाती है वेन्स में, और उसके द्वारा एक वायर और लेज़र फाइबर को ले जाया जाता है उस पॉइंट तक जहां से हमें जलाना शुरू करना है इस वेन को। एक बार हम पहुंच जाते हैं, हीट ऑन करते हैं और लेज़र एनर्जी से जलाते हुए खींचते रहते हैं ताकि पूरी वेन जल जाए और सिकुड़ के ख़राब हो जाए। अगेन ये वेन्स को जलाने या ख़त्म करने से कोई नुकसान नहीं है क्योंकि ये केवल 2% सपोर्टिंग रोल प्ले करती है, जलाने से बहुत फ़ायदा है। ये मेयो क्लिनिक का प्रेजेंटेशन था, यूट्यूब से लिया हुआ। देखते हैं कि इस टेक्नोलॉजी में जो हमें इतना आसानी से एनिमेशन में लगा कि एक वायर डाली, पतली से सुई से खींच ली, प्रॉब्लम क्या है? पहला प्रॉब्लम कि फाइबर को इतने टॉर्चुअस चैनल्स में कभी कभी ले जाना मुश्किल हो जाता है, ये सिर्फ सीध में जाता है। अगेन हर टॉर्चुअस चैनल में जाने की ज़रूरत नहीं होती है, बट कभी कभी मुश्किल हो जाता है। सेकेंड प्रॉब्लम, 90% केसेस में जनरल या स्पाइनल एनेस्थीसिया यूज़ किया जाता है, या तो पेशेंट को पूरी तरह बेहोश किया जाता है या तो स्पाइनल एनेस्थीसिया दिया जाता है, और उसका कारण है रिक्वायरमेंट ऑफ टुमेसेंट एनेस्थीसिया, क्योंकि पेशेंट को ये जो हम जला रहे हैं, हम नहीं चाहते ये हीट से आजू बाजू की चर्बी या स्किन या कहीं भी कुछ जले या नर्व्स जले, इसलिए हमें बहुत सारा कोल्ड सलाइन इंजेक्ट करना पड़ता है वेन के आजू बाजू में, जिससे ये स्ट्रक्चर्स प्रोटेक्ट हो। तो क्योंकि ये टुमेसेंट एनेस्थीसिया देने के लिए हमें 10 से 12 जगह पंचर करना पड़ता है, इसलिए जनरल या स्पाइनल एनेस्थीसिया देना पड़ता है, क्योंकि पेशेंट इतनी सारी सुइयां नहीं सह सकता एक पैर में। ऑफकोर्स जब हम जलाते हैं तो चलिए एक एक करके पॉइंट्स और डिटेल में देखते हैं। सो ऑफकोर्स चैनल्स को ट्रैक करना मुश्किल है, जनरल या स्पाइनल एनेस्थीसिया देना पड़ता है, या तो पूरा बेहोश करना पड़ता है या तो स्पाइन में छोटा इंजेक्शन देके सुन करना पड़ता है पैरों को।
ये टुमेसेंट एनेस्थीसिया है जिसकी हम बात कर रहे थे। ये वेन है जिसको हम फाइबर ले जाके जला रहे वाले हैं, लेकिन उसके पहले हम आजू बाजू ये नीडल से ये सारा फ्लूइड इंजेक्ट कर रहे हैं जो काले रंग का है, ताकि सिर्फ जब वेन जले तो आजू बाजू कहीं भी हीट ना जाए, पूरी तरह सिर्फ वेन जले और ये फ्लूइड सारी हीट सोख ले और आजू बाजू के स्ट्रक्चर्स को प्रोटेक्ट करे, जैसे नर्व्स, जैसे स्किन एक्सेट्रा। अगेन वापस देखते हैं कैसे हम ये छोटी सी नीडल लेके आ रहे हैं सफ़ेद रंग की और उससे ये काले रंग का फ्लूइड इंजेक्ट कर रहे हैं जिससे आजू बाजू स्पेस बन रहा है। ऑफकोर्स ये टेक्निक के बाद सारे प्रिकॉशंस के बावजूद कुछ पेशेंट्स की नर्व्स जलती है, जिसकी वजह से पैरों में झंझनाहट, चींटियाँ काट रही है, ऐसा सेंसेशन जिसे मराठी में बोलते हैं मुंगिया लग रहे हैं, पेन होना, ये सारी चीज़ें रहती है। कभी कभी 3 से 6 महीना रहती है, जब नर्व रिकवर करती है तब जाके थोड़ा आराम आता है। And last but not the least, patient को कम से कम 3 महीने तक स्ट्रिक्ट स्टॉकिंग यूसेज करना पड़ता है। अगर वो नहीं किया जाए, स्टॉकिंग्स नहीं पहने जाए ऑपरेशन के बाद, तो ये सारी वेन्स वापस भर सकती है, रिकरेंस हो सकता है और ऑपरेशन फेल हो सकता है। सो देखते हैं कैसे Venaseal या ग्लू या वीना ब्लॉक ग्लू हमें इसमें हेल्प करेगा। क्या ये थेरेपी लॉजिकल है? पहली बात, ये थेरेपी लोकल एनेस्थीसिया में की जा सकती है, क्योंकि इसमें हम सिर्फ वेन में जाकर कुछ बूंदे गोंद डाल रहे हैं, ग्लू डाल रहे हैं, तो हमें ये 10 जगह पंचर लेके सलाइन इंजेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें कोई हीट नहीं है, कोई आजू बाजू के स्ट्रक्चर को रिस्क नहीं है, इसलिए टुमेसेंट एनेस्थीसिया की ज़रूरत ही नहीं है। Second advantage. Third advantage, paresthesias, कोई नर्व इंजरी नहीं है, नर्व कोई जलती नहीं है, इसलिए मुंगिया आना, दर्द होना नहीं है। एज ए ट्रेड ऑफ थोड़ा सा फ्लेबाइटिस या हाइपर सेंसिटिविटी हो सकता है, बट परसेंटेज बहुत कम है। एंड लास्टली, मैक्सिमम केसेस में अगर वो स्टॉकिंग्स ना भी पहने या पहने पर 12 घंटे नहीं, सिर्फ जब खड़े रहने की ज़रूरत है, तब भी रिजल्ट परमानेंट होता है और नहीं यही वेन्स नहीं खुलती हैं। सो मेन पॉइंट कि ठीक है, लॉजिकल लगा कि आप एक सुई से जा रहे हो, ग्लू के कुछ इंजेक्शन ड्रॉप्स डाल रहे हो, पर क्या लिटरेचर है, क्या वर्ल्ड में स्टडीज़ हुई है इस पर? तो दोस्तों बहुत स्टडीज़ हुई है। आइए आपको जगह देता हूँ और देखते हैं कि बहुत सारी स्पेन, यूरोप, यूएस में स्टडीज़ हुई है, अलग अलग नाम है उनका, 34 पेशेंट से लेके 200 पेशेंट्स तक। ये जो आईवेस्ट स्टडीज़ है ये इंडियन स्टडीज़ है, गंगाराम हॉस्पिटल दिल्ली में की गई है। और अगर आप रिजल्ट देखोगे तो फिनोमिनल है। जो पेशेंट का when severity score था, कॉम्प्लिकेशन सिवियरिटी स्कोर, वो जितना भी था पहले, अगर 6 था तो 1.3 हो गया, 2.5 था तो 0.3 हो गया। अमेजिंग रिजल्ट्स, चाहे वो जिस स्टेज पे भी आए हमारे पास, चाहे अर्ली varicose veins लेके आए जिसमें पेन हो रहा है या फिर अल्सर्स लेके आए, ओवरऑल बहुत फ़ायदा, इंप्रूवमेंट है 6 महीनों पे। अगर हम सोनोग्राफी पे देखें तो 3 महीने पे जब ये 100 पेशेंट्स को इवैल्यूएट किया, 100% पेशेंट्स को, कि उनमें इंप्रूवमेंट हुआ क्या, उनकी वेन्स बंद ही है क्या, तो 92 से 100% पेशेंट्स की वेन बंद थी। इवन इंडियन स्टडीज़ में 50 पेशेंट से ज़्यादा की स्टडी में 100% सबकी सबकी वेन बंद थी। ऑन एन एवरेज आप देखोगे तो 99, 100, 99.3, 100 इतना अच्छा रिजल्ट है।
इवन अगर आप 2 साल तक ये पेशेंट्स को फॉलो करो तो 95 to 97% patients की वेन बंद है, स्पेशली जिन स्टडीज़ में एक्चुअली 2 साल तक डेटा फॉलो किया गया। सोचिए सिर्फ 3 से 5% पेशेंट्स की वेन कुछ हद तक खुली, लेकिन उनके सिम्टम्स आज भी ठीक है, पर वेन्स खुलने लगी, पर बाकी सब में वेन्स बंद है। And of course complication risk थोड़ा सा हुआ, 2% से लेके 16-17% पेशेंट्स को, या मैक्सिमम स्टडी में किसी स्टडी में 23% पेशेंट्स को फ्लेबाइटिस हुआ, यानी कि थोड़ा सा पेन, थोड़ा सा इन्फ्लेमेशन वेन्स के यहाँ पे, पर वो ग्लू का प्रॉपर्टी है कि वो इन्फ्लेमेशन करके ही ये वेन्स में स्कारिंग और फाइब्रोसिस करता है, जिससे वो वेन्स पूरी तरह बंद हो जाती है। तो ये वो फेमस IVS study है इंडिया की जो गंगाराम दिल्ली में की गई, और ऑफकोर्स मल्टीपल कंसल्टेंट्स द्वारा मिलकर। बिजी स्लाइड है, मैं आपको समराइज करके बताता हूँ कि जब 200 पेशेंट्स पे स्टडी किया गया, जिसमें ऑलमोस्ट 179 पेशेंट्स को दोनों साइड प्रॉब्लम थी, इसलिए 378 पैरों को ट्रीट किया गया। सिम्टम इंप्रूवमेंट 100% लोगों में, एक भी पेशेंट ऐसा नहीं था जिसके सिम्टम्स ड्रास्टिकली नहीं इंप्रूव हुए। 2 साल पे जब देखा गया तो 95% पेशेंट्स की वेन्स आज भी बंद थी, 5% में कोई सेगमेंट इधर उधर खुल गई होगी। कॉम्प्लिकेशन रिस्क देखे तो किसी को थोड़ा सा फ्लेबाइटिस या इन्फ्लेमेशन, थोड़ा सा इराइदिमा या कलर चेंज, बस that's it. एक पेशेंट को 200 में से, यानी कि 378 पैरों में से एक पेशेंट को थोड़ा सा एनाफिलेक्टिक शॉक आया, एनेस्थीसिया में किया जा रहा था, थोड़ा बीपी फॉल हुआ, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं, वो पेशेंट भी रिकवर कर गए। कोई मेजर प्रॉब्लम जैसे डीप वेन्स में थक्का जमना या लंग्स की नसों में थक्का जाना या मेजर कलर चेंज या रैशेज, किसी पेशेंट में नहीं। सो जो फियर है इस टेक्नोलॉजी को लेके वो बहुत नाजायज़ है, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं होती मैक्सिमम पेशेंट्स में। ऑफकोर्स कॉम्प्लिकेशन किस ट्रीटमेंट में नहीं है, लेज़र में भी है। सो हो सकता है 200-300 में एक पेशेंट को हो, बट आप रिजल्ट्स आपके सामने पूरे वर्ल्ड से कि कितना कम कॉम्प्लिकेशन रिस्क है। मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में आज मई 2023 तक मैं ऑलरेडी 35 से ज़्यादा पेशेंट्स को इस टेक्नोलॉजी से ट्रीट कर चुका हूँ, क्योंकि इसके पहले मैं लेज़र करता था of course, and we have had excellent outcomes, no major complication और major recurrence yet. Of course ये टेक्नोलॉजी के बाद हमें कभी कभी पेशेंट को एंसिलरी ट्रीटमेंट्स करने पड़ते हैं, जैसे एक आधे कनेक्टिंग परफोरेटर चैनल को ग्लू कर दिया या कुछ बेबी वेन्स में केमिकल स्क्लेरोथेरेपी डाला, जो लेज़र के साथ भी था, बट उसके अलावा मेन वेन्स में रिकरेंस हम नहीं देख रहे हैं। मेरे लिए बहुत बड़ा नंबर है, क्योंकि अगर मैं 100 पेशेंट से ज़्यादा देखता हूँ वेरिकोज के, तो शायद मैं 2 को इंटरवेंशन रिकमेंड करता हूँ, बाकी सबको मैं लाइफस्टाइल चेंजेस से मैनेज करता हूँ, क्योंकि मेरा विश्वास है कि इनमें से 50% पेशेंट्स लाइफस्टाइल चेंजेस से काफ़ी हद तक इनका डिजीज़ कंट्रोल हो जाएगा और उन्हें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी इंटरवेंशन की। तो आइए एक एनिमेशन द्वारा देखते हैं कैसे ये Venaseal जो मेट्रॉनिक का प्रोप्राइटिव एडेसिव है, इसको यूज़ करके एक पेशेंट को ट्रीट किया जा सकता है। अगेन डिटेल्ड एनिमेशन है, ध्यान दीजिएगा।
सो when में एक पतली सी सुई से लोकल एनेस्थीसिया के बाद एक शीथ या ट्यूब को ले जाया जाता है। ये मैग्नीफाइड है, बहुत ही पतली ट्यूब होती है। डीप वेन्स के साथ जो जंक्शन है उससे बहुत पीछे खींच लिया जाता है ताकि डीप वेन्स में ग्लू ना जाए। और अगेन प्रिकॉशन के लिए डीप वेन को दबा दिया जाता है, कनेक्शन को डीप वेन के साथ, ताकि डीप वेन में ज़रा सा भी ग्लू ना जाए। उसके बाद सुपरफिशियल when में कुछ बूंदे ग्लू इंजेक्ट करते हैं सिरिंज से या गन से जो इसके साथ आती है, और पीछे खींच लेते हैं कैथेटर को। बाहर से एक हाथ से बस थाई पे कंप्रेशन बनाना है इस प्रकार से, और ये ग्लू पूरी वेन को स्टिक कर देगा 3 मिनट के अंदर। फर्स्ट कंप्रेशन 3 मिनट होता है। उसके बाद पीछे खींचते हुए एक एक बूंद डालते जाओ और 30-30 सेकेंड दबाते जाओ। इतना फास्ट रिजल्ट है, सिर्फ 3 सेकेंड में पूरी वेन चिपक जाती है एंड रिकनलाइजेशन ना के बराबर है। देखिए ये लास्ट ड्रॉप्स है जो जब फाइनली पूरी वेन चिपक गई, रिमेनिंग when, तब हमने पीछे खींच लिया, ग्लू धीरे धीरे पॉलीमराइज हो गया, पूरी वेन को उसने ब्लॉक कर दिया, पूरी तरह चिपका दिया ताकि उसमें ब्लड उल्टा आ ही ना पाए और पेशेंट को पूरा रिलीफ मिले, कॉस्मेटिकली भी और सिम्टम्स से भी। फाइनली हम कैथेटर निकाल लेते हैं और कोई मेजर ड्रेसिंग की ज़रूरत नहीं है। ऑफकोर्स कुछ केसेस में मैं स्टॉकिंग या क्रेप बैंडेज यूज़ करता हूँ, नहीं तो एक छोटा सा बैंडेड भी लगाएंगे तो चलेगा। मैक्सिमम केसेस में ब्लीडिंग या हिमेटोमा या क्लॉट कुछ भी नहीं होता है। So as simple as that. ये सब के बाद पेशेंट को बेनिफिशियल होना चाहिए ऑफकोर्स। तो आइए देखते हैं इसके एडवांटेजेस। पहला, rapid return to normal activities. Patient operation होते ही टेबल से उतर कर वार्ड में जा सकता है और 1 घंटे के अंदर घर जा सकता है। तुरंत खाना खाना शुरू कर सकता है क्योंकि सब कुछ लोकल एनेस्थीसिया में हुआ है। Minimise pain, tenderness, ecchymosis. Usually laser के बाद थोड़ी मोटी वेन, सूजी हुई वेन्स, दुखना, क्लॉटिंग, ब्लीडिंग, काफ़ी कुछ होता है। इसके बाद कोई रिस्क नहीं है। Significant improvement in quality of life. Patient का ओवरऑल लाइफ क्वालिटी इतना इंप्रूव हो जाता है क्योंकि पेन खत्म, हैवीनेस खत्म, पेशेंट खड़े रह पाता है ज़्यादा घंटों तक। एंड ऑफकोर्स आपको टुमेसेंट एनेस्थीसिया यानी कि 10 जगह पंचर की ज़रूरत नहीं, उसके वजह से जनरल एनेस्थीसिया, स्पाइनल एनेस्थीसिया देने की ज़रूरत नहीं, कोई नर्व इंजरी नहीं। स्टॉकिंग्स मैक्सिमम केसेस में आप कह सकते हो कि भले मत पहनो चलेगा, या जब खड़े रहोगे या बैठोगे सिर्फ तब पहनो। कोई थर्मल नर्व इंजरी का रिस्क नहीं क्योंकि हीट ही नहीं है। स्टॉकिंग्स भी मैक्सिमम पेशेंट्स को या तो पहनना नहीं पड़ता है या तो बहुत सिलेक्टिवली पहनना पड़ता है। हम उन्हें बताते हैं कि आप चीट करोगे चलेगा, सिर्फ जब ज़्यादा देर खड़े रहना या बैठना है आप तब पहनो। So many advantages to the patient. All this at a very marginal cost increase. अगर लेज़र एक पैर का 1.25 से 1.5 लाख में होता है बेस्ट सेंटर्स में, तो Venaseal 2 लाख तक हो सकता है। Of course varying from centre to centre, ward to ward, but that good and treatment option. And अब जब ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस आए हैं जैसे वीना ब्लॉक या टर्की ग्लू इन्वायरमेंट कंपनी का, तो ये प्रोसीजर और बहुत कम रेट में किया जा सकता है।
सो let's see कि रियल लाइफ में अगर ये प्रोसीजर करेंगे तो कैसे होता है। So this is a video again from Medtronic India. Let's see. एक बार वेन को पूरी तरह स्कैन करके ऑपरेशन के पहले डिसाइड कर लिया जाता है कि किस पॉइंट से हम शुरू करेंगे ये इंजेक्शन लोकल एनेस्थीसिया के बाद। उसको एक छोटे से मार्कर से मार्क कर लिया जाता है और एक लोकल एनेस्थीसिया के बाद पतली सी सुई से सुन करके एक माइक्रो पंचर शीट उधर सिक्योर कर ली जाती है। ये सब लोकल एनेस्थीसिया के बाद पेशेंट को कुछ पता नहीं चल रहा है, बहुत पतली सी माइक्रो पंचर शीट है। उसे एक्सचेंज करके एक लॉन्ग Venaseal शीट ले ली जाती है। जैसे अभी ये माइक्रो पंचर शीट का स्टिलेट और वायर निकाल के एक Venaseal शीट से रिप्लेस कर चुके हैं। यहाँ पे ग्लू लिक्विड रेडी किया जा रहा है। आप देख रहे हैं कैसे हनी की तरह बहुत ही विस्कस और गाढ़ा ग्लू है, ये कहीं भागेगा नहीं या डीप वेन्स में नहीं जाएगा। उसे अगेन उसके पर्टिकुलर कैथेटर में, डिलीवरी कैथेटर में रेडी किया जाता है। ये डिस्पर्सल गन है जिसमें इसे अटैच किया जाता है पूरे सिरिंज को, जिससे हम गन से बहुत कंट्रोल्ड मैनर में 3-3 सेकंड में ये इंजेक्शंस देंगे दबाते हुए। प्राइम करने के बाद उसे बॉडी में ले जाया जाता है Venaseal शीट से। अगेन सब कुछ वो लोकल एनेस्थीसिया पॉइंट से। पहली बार इंजेक्शन देके 3 मिनट तक, 3 सेकंड तक आप इंजेक्शन देते हो और 3 मिनट तक दबाव रखते हो थाई पे। आपने 3 सेकंड और ये इंजेक्शन दे दिया, 2 बूंद दे दी ग्लू की और पीछे खींच लिया कैथेटर। वहाँ पे एक व्यक्ति ने थाई के पास जहाँ पे ये इंजेक्शन जा रहा है वहाँ पे हाथ से थाई पे दबाव दे दिया और 3 मिनट तक वो दबाव बनाए रखा। ये देखिए सिर्फ इस तरह, कोई चीरफाड़ नहीं है पूरे ऑपरेशन में, सिर्फ ये एक पंचर है लोकल एनेस्थीसिया में। इसी तरह फर्स्ट 3 मिनट्स के बाद हर 3 सेंटीमीटर में ये एक ड्रॉप ग्लू डालते हैं, पीछे खींचते हैं और ऊपर एक बंदा दबाव क्रिएट करता है, कोई भी असिस्टेंट या doctor. So it is that simple a technology और इतने आसानी से ये टेक्नोलॉजी की जा सकती है। एंड में आप वो सब होने के बाद अगेन ये दिखा रहे कैसे पहले 3 मिनट के बाद 3 सेकंड और ग्लू दिया, पीछे खींचते रहे 3-3 सेंटीमीटर और केवल 30 सेकंड दबाव दिया इस बार। देखिए 30 सेकंड्स का टाइमर ऑन, 30 सेकंड ऊपर से दबाव दिया एंड यही टेक्नोलॉजी चलती रहेगी। ये पूरा जब तक हम उस पॉइंट पे नहीं आते जहाँ हमने पंचर लिया था, ये हम कर सकते हैं। ओके, इस तरह ये टेक्नोलॉजी बहुत ब्यूटीफुली ख़त्म की जा सकती है। And this is my end of presentation today. So of course ये लेक्चर मैंने प्रिपेयर किया था रिसेंटली क्योंकि मैं एक इंडियन मेडिकल एसोसिएशन में लेक्चर ले रहा था इस टॉपिक पे और मेरे कलीग्स को अवेयर करा रहा था कैसे ये न्यू टेक्नोलॉजी लेज़र को रिप्लेस कर रही है। पर मैंने सोचा क्यों ना मैं सेम प्रेजेंटेशन अपने पेशेंट्स के लिए यूज़ करके अपने चैनल द्वारा उन्हें भी अवेयर कराऊँ कि आप अपने इंटरवेंशन रेडियोलॉजी से मिलकर ये टेक्नोलॉजी के बारे में जान सकते हैं। अगर प्राइस एक इशू है तो हम वीना ब्लॉक या नॉर्मल ग्लूज़ भी यूज़ कर सकते हैं जिससे प्राइस बहुत कम आ सकता है। Venaseal पे पहले भी हम कई वीडियोस बना सकते हैं, आप उन्हें जाके विजिट कर सकते हैं। मेरे चैनल का लाभ varicose veins के लिए कई माध्यम से उठा सकते हैं, चाहे वो स्टॉकिंग यूसेज हो, कैसे उसे बेटर करना है, लाइफस्टाइल चेंजेस हो या फिर ये ग्लू बेस्ड थेरेपीज हो। सुरक्षित रहिए, सशक्त रहिए।